durg जिला एवं सत्र न्यायालय ने फैसला सुनाते हुए हत्या के एक मामले में आरोपी को आजीवन कारावास की सजा सुनाई है। durg जिला एवं सत्र न्यायालय ने हत्या के एक मामले में फैसला सुनाते हुए अभियुक्त नीतीश बंजारे पिता ओम प्रकाश बंजारे को आजीवन कारावास की सजा सुनाई है। घटना पुरानी थाना bhilai के अंतर्गत सरकारी सेवा समिति भवन ग्राम नंदौरी में 17 जून 2021 को हुए एक हत्याकांड से जुड़ी हुई है, जिसमें अभियुक्त द्वारा चोरी की नीयत से समिति के भवन में अनाधिकृत रूप से प्रवेश करने पर चौकीदार द्वारा देख लेने पर सब्बल मारकर हत्या कर दी गई थी और इसके साथ ही भवन के एक ऑफिस में रखे हुए लगभग आठ लाख की चोरी भी की गई थी। इस घटना से संबंधित परिस्थिति जन्य साक्ष्य की श्रृंखला के आधार पर अभियुक्त को धारा 302 एवं 460 के तहत अपराध के लिए आजीवन कारावास और 500 अर्थदंड से दंडित किया गया। साथ ही अर्थदंड जमा न करने पर एक एक माह का अतिरिक्त सश्रम कारावास की सजा सुनाई गई है।
ये सहकारी समिति नंदोरी में हरिशंकर वर्मा नामक व्यक्ति की हत्या हुई थी। सत्रह छः दो हज़ार इक्कीस की यह घटना है। आरोपी नीतीश बंजारे सोसाइटी में रखे राशि को चोरी करने की नीयत से वहां गया था। हरिशंकर वर्मा चौकीदार के द्वारा जाग जाने पर उन्होंने उसको सब्बल मारकर हत्या कारित किया है। इस मामले में माननीय न्यायालय ने अभियोजन के तर्क को मानते हुए परिस्थितिजन्य साक्ष्य का मामला था, संपूर्ण परिस्थिति की कड़ी हमने जोड़ा, जो कि घटना के बाद में आठ लाख रुपए जैसे एक अत्यधिक राशि की जो जब्ती है, जो सोसाइटी से चोरी की गई थी, वो जब्ती आरोपी के कब्जे से हुई है और उनके डिक्की में पाया गया है। उनके निशानदेही पर सब्बल की भी जब्ती हुई है। इस तरह अभियोजन के द्वारा जो साक्ष्य प्रस्तुत किया गया था, उसके आधार पर माननीय न्यायालय ने आरोपी को धारा 302 में आजीवन कारावास और धारा 460 में आजीवन कारावास से दंडित किया है।
ग्रैंड ACN news के लिए durg से नसीम फारूकी की report.